Bhimashankar Jyotirlinga और उससे जुड़ी पौराणिक कथा। Bhimashankar Jyotirlinga 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक है और ये महाराष्ट्र में पुणे के पास सह्याद्री हिल्स पर है। इसी जगह से भीमा नदी भी उत्पन्न होती है। वैसे तो इस ज्योतिर्लिंग की कई सारी पौराणिक कथाएं हैं, पर उनमें से एक कथा त्रिपुरासुर नामक राक्षस से जुड़ी हुई है। माना जाता है कि इस जगह पर त्रिपुरासुर नामक एक राक्षस रहता था जो कि काफ़ी ज़्यादा उत्पात मचा रहा था। उसके उत्पात से स्थानीय निवासी, देवी देवता इत्यादि सभी काफ़ी ज़्यादा परेशान थे, इसलिए भगवान शिव इसे ख़त्म करने के लिए स्वयं यहाँ पर आए। त्रिपुरासुर राक्षस को मारने के लिए भगवान शिव ने अपने शरीर को बड़ा कर लिया था और त्रिपुरासुर राक्षस और भगवान शिव के बीच में काफ़ी देर तक युद्ध चला। लंबे युद्ध के बाद भगवान शिव ने इस राक्षस को मारा। राक्षस को मारने के बाद भगवान शिव काफ़ी थक गए थे और वो अपने वज्र शरीर को आराम देने के लिए एक पेड़ के नीचे बैठ गए और माना जाता है कि उनके शरीर से निकलने वाले पसीने से भीमा नदी बनी। इसके बाद यहाँ के निवासियों ने भगवान शिव से यहीं पर रहने की प्रार्थना करी और भगवान शिव यहाँ पर ज्योतिर्लिंग के रूप में बस गए। इस तरह से ये बना भीमाशंकर ज्योतिर्लिंग।